चलिए आज बनाते हैं आलू और टमाटर की बहुत ही टेस्टी gravy Wali Sabji. आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिए, सभी को काफ़ी पसंद आएगा। अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगेगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। तो चलिए देर न करते हुए बहुत ही टेस्टी recipe बनाना हम शुरू करते हैं। हमें ले लेना है उबला हुआ आलू। इसे हमें इस तरीके से मैश करना है। इसे बड़े-बड़े पीसेस में हमें नहीं तोड़ना है, थोड़ा छोटा-छोटा पीसेस में ही तोड़ना है। इसे हमें कट नहीं करना है। अगर आप कट कीजिएगा तो उसका सब्जी उतना बढ़िया नहीं बनता है। इसी तरीके से हमें सारे आलू को तोड़ लेना है। अभी हमें गैस पे चढ़ा देना है कढ़ाई को। इसमें डाल देना है तेल। आप जो भी तेल खाते हैं उस तेल में इस सब्जी को बना सकते हैं। हमें दो चम्मच तेल डालना है। तेल को गर्म होने देना है। तेल गर्म हो चुका है, इसमें हमें डाल देना है आधा चम्मच जीरा। जीरा को क्रैक्स होने देना है। जीरा क्रैक्स हो चुका है, जीरा ब्राउन हो चुका है। अभी हमें इसमें डाल देना है दो कटा हुआ हरा मिर्च। अगर आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो ज़्यादा भी हरा मिर्च को डाल सकते हैं। एक चम्मच कूटी हुई अदरक लहसुन डाल देना है। अगर आप लहसुन खाना पसंद नहीं करते हैं तो उसे स्किप कर सकते हैं। इसे हमें आधा मिनट के लिए भूनना है लो हीट पर। अभी हमें इसमें डाल देना है दो छोटे साइज़ के कटे हुए टमाटर। आप इसे पीस कर भी डाल सकते हैं या बारीक कट करके भी डाल सकते हैं। अभी हमें इसमें मसाले डालना है। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, सारे मसाले छोटे वाले चम्मच से हैं। एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे कलर बहुत ही बढ़िया हो जाता है, तीखा नहीं होता है। अभी हमें इसमें नमक डाल देना है। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें। मैं एक चम्मच नमक डाली हूँ। अभी हमें इसे चला लेना है। गैस का फ्लेम हमें लो रखना है। लो फ्लेम पे हमें मसाले को ढक ढक कर भूनना है। ढक ढक कर मसाले को भूनने से टमाटर काफ़ी जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा। थोड़े थोड़े देर में हमें कढ़ाई का ढक्कन हटा लेना है, मसाले को चला लेना है। अभी वापस हमें कढ़ाई का ढक्कन लगाकर इसे थोड़े देर के लिए और भूनना है। मसाले को भूनते हुए दो से ढाई मिनट का समय हो चुका है। मसाले भी अच्छे से भून चुके हैं, टमाटर भी एकदम सॉफ्ट हो चुका है। देख सकते हैं एकदम बढ़िया से सॉफ्ट हुआ है। हमें इसे इस तरीके से मैश कर लेना है जिससे इसका gravy बहुत ही बढ़िया हो जाता है।
अभी हमें इसमें डाल देना है पानी। हमें इसमें लगभग 250 ml पानी डालना है। इसे हमें चला लेना है, ग्रेवी में उबाल आने देना है। तो अभी आप देख सकते हैं ग्रेवी में उबाल आ चुका है। अभी हमें इसमें मैश किए हुए आलू को डाल देना है। इस सब्जी को बनने में बहुत ही कम टाइम लगता है, कम मेहनत लगता है, खाने में बहुत टेस्टी लगता है। अभी हमें इसे चला लेना है। गैस का फ्लेम हमें मीडियम टू लो रखना है। इसे हमें दो से ढाई मिनट के लिए मीडियम हीट पर पकने देना है। अभी हमें कढ़ाई का ढक्कन लगा लेना है। सब्जी को पकते हुए लगभग ढाई मिनट हो चुका है। अभी हमें कढ़ाई का ढक्कन हटा लेना है। सब्जी को चला लेना है। देख सकते हैं ग्रेवी भी एकदम परफेक्ट है। अभी हमें इसमें डाल देना है आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर। गरम मसाला पाउडर को लास्ट में डालने से इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है सब्जी में। अभी हमें वापस सब्जी को चला लेना है और अभी हमें कढ़ाई का ढक्कन लगाकर इसे आधा मिनट के लिए पकने देना है लो हीट पर। सब्जी को पकते हुए आधा मिनट हो चुका है। अभी हमें गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है। तो देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस मटर और आलू की सब्जी बनकर तैयार है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट में ज़रूर बताइएगा ये recipe आपको कैसा लगा, आपके फैमिली वालों को कैसा लगा। Thank you for watching.